तो दोस्तों हम चार्ट पे आ गए हैं। तो आप जो देख रहे हैं ये हंस योग के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो ये पोस्ट जो है दोस्तों मेरे Instagram पे आपको ऐसी पोस्ट मिल जाएंगी, ये Instagram का ही पोस्ट है और ऐसे अच्छे काफ़ी बेहतरीन पोस्ट आपको Astrology से रिलेटेड जो आपके एस्ट्रोलॉजिकल नॉलेज को बूस्ट करे, ऐसे अच्छे पोस्ट आपको मेरे Instagram प्रोफाइल पे अवेलेबल हैं। तो आप उसे वहाँ पे मेरे प्रोफाइल पे देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आज हंस योग के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो आ जाइए चलते हैं चार्ट पे। तो इसके रूल्स क्या हैं? रूल्स जैसे कि ऑलमोस्ट सबसे पहला इंपॉर्टेंट रूल जो हर पंच महापुरुष योग के लिए इंपॉर्टेंट है कि ये सिर्फ केंद्र में बनता है। केंद्र में आपको बता दूं, पहला भाव, चौथा भाव आप जो देख सकते हैं, यानी कि पहला भाव, चौथा भाव, सातवां भाव और दसवां भाव, ये इन्हीं भाव में बनेगा। आप कहो यहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा या यहाँ बनेगा या यहाँ बनेगा, ऐसा नहीं है, सिर्फ केंद्र में ही बनेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्र मैंने आपको समझा दिया, ये सारे ये सारे भाव केंद्र भाव हैं, ठीक है। केंद्र भाव में ये बनेगा, पहला रूल है। दूसरा, इसमें बृहस्पति ओन साइन के होने चाहिए, या तो ऐसे साइन में जिसमें वो उच्च के होते हैं। तो ओन साइन उनका कौन सा है? धनु राशि, मीन राशि, सीधी सी बात है। यहाँ पे देखिए इस स्टेटमेंट को आप पढ़ेंगे तो रूल ये पूरा मेंशन है इसमें अच्छे से, यानी कि धनु राशि, मीन राशि और कर्क, कर्क में बृहस्पति उच्च के हो जाते हैं। ये तीनों में वो तीनों साइन अगर केंद्र में है और बृहस्पति बैठे हुए हैं केंद्र में, तो मतलब आपकी कुंडली में हंस योग बना हुआ है, ठीक है। इस बात को समझ लिया आपने, रूल समझ लिया। अब आ जाते हैं कि कैसे इसको देखना है। तो एक बार मैं फिर से बता दूं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। देखिए, बृहस्पति से जुड़े बेनिफिट्स बढ़ जाएंगे आपके चार्ट में। बृहस्पति से जुड़े बेनिफिट्स क्या होते हैं, यानी कि जी जो बृहस्पति को हम देखते हैं वो उससे हम सबसे ज़्यादा समझते हैं बृहस्पति ग्रोथ यानी वृद्धि का कारक है, यानी कि continuous growth in your life is called as Jupiter. और एक हैप्पीनेस और आत्मा की शांति, यानी कि जो है आप उससे संतुष्ट हो, संतुष्टता भी प्रदान करता है बृहस्पति, याद रखिएगा। हैप्पीनेस और संतुष्टता आपको अच्छे लेवल पे रहेगी, आप संतुष्ट रहोगे अपने जीवन से, खुशहाल जीवन आपको मिलेगा, ये बृहस्पति देता है। तो ये सारी चीज़ें होंगी। दूसरी चीज़, भगवान को मानने वाले होंगे, ट्रस्टवर्थी होंगे, ये सारी चीज़ें आप, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। Kindful, trustworthy, believer of God, ये सब मैंने मेंशन किया, नहीं भगवान को मानने वाला। एजुकेशन अच्छी होगी उसकी, और एजुकेशन अच्छी हो ना हो लेकिन पर्सन नॉलेजेबल बहुत होगा, किसी न किसी फील्ड में बहुत अच्छा उसको ज्ञान होगा, ये चीज़ आप समझ लीजिए। वैसे तो ज़्यादातर आपको एजुकेशन अच्छी, बहुत कम सर्कमस्टेंसेज ऐसे होते हैं जहाँ पे एजुकेशन नहीं अच्छी होती, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा फ़िलहाल, तो फ़िलहाल उस पर बात नहीं करते हैं।
ये सारी चीज़ें होती हैं, यानी कि बृहस्पति से रिलेटेड चीज़ें अच्छी हो जाती हैं, ग्रोथ हाई लाइफ में, प्रोफेशन वाइज, एजुकेशन और फाइनेंस, ये सारा चीज़ें आपके लाइफ में एकदम स्टेबल रहता है, यानी स्टेबिलिटी बहुत अच्छी तरीके से ये आपको प्रदान करता है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कहाँ कहाँ नहीं बनता, आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे मेंशन किया है मैंने वैसे तो। और ये जहाँ पे क्रॉस है इन सारे लग्नों में ये योग नहीं बन पाता है। कारण सिंपल है कि ये जो ये जो साइन मैंने बताया, धनु, मीन और कर्क, इन सारे लग्नों में ये केंद्र में पड़ता ही नहीं है। और ये बता दूँ, ये जितने भी फिक्स्ड लग्न हैं, यानी कि स्थिर स्वभाव की राशियां हैं, स्थिर स्वभाव के लग्न हैं, जैसे कि टॉरस है, लियो है और एक्वेरियस है, स्कॉर्पियो, ये सब स्थिर यानी फिक्स्ड साइन कहा जाता है इन्हें। इनमें ये नहीं बन पाता। कारण वही है कि इनमें इन तीनों साइन में से कोई भी साइन केंद्र में आता ही नहीं है इन पर्टिकुलर कुंडली में, ठीक है। तो अब आ जाते हैं इसको कैसे देखना है और इसके बेनिफिट्स कैसे कैसे हैं तो समझना है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मेष। आप मेरे ब्लू टिक पे ध्यान दीजिएगा, ये देखिए मेष जो है यहाँ पे मैं इसके बारे में बात करते हैं कि इस, इस लग्न कुंडली में बनता है तो क्या फ़ायदे होते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे जो भी ये मेष जो है चर राशि यानी कार्डिनल साइन है, तो ये देखिए यहाँ पे बनेगा क्योंकि चार नंबर जो है केंद्र स्थान कर्क राशि चौथे भाव में पड़ रही है। बृहस्पति अगर चौथे भाव में बैठेंगे तो चौथे भाव से जुड़ी चीज़ें उसमें अच्छी वृद्धि होगी। चौथे भाव क्या होता है? माता भूमि, यानी कि आपका कंफर्ट, आपका पीस, आपकी आ, आपके जीवन के अंदर जो एक संतुलन होता है, एक आपके सुख भाव इसे कहा जाता है, आपके जीवन का सुख, ये सारी चीज़ों को दर्शाता है। तो बृहस्पति यहाँ पे आके उच्च के होते हैं और ये हंस नामक पंच महापुरुष योग बनाते हैं, तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलता है चौथे भाव से रिलेटेड। और उसके बाद अगर मैं दृष्टि की बात करूँ तो पंचम दृष्टि वो डालते हैं आपके अष्टम भाव पे, सप्तम दृष्टि डालते हैं आपके करियर के भाव पे यानी कि दशम भाव पे, और नौवीं दृष्टि डालते हैं आपके बारहवें भाव पे। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि अष्टम भाव और बारहवां भाव त्रिक भाव होता है, लेकिन बारहवां भाव ध्यान देंगे बृहस्पति की अपनी राशि है। एज पर द रूल कि कोई भी ग्रह जब अपने ग्रह को देखता है तो उसका नुकसान नहीं करता, तो उस चीज़ को हम ध्यान दें तो बारहवें भाव से रिलेटेड भी हमें अच्छी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि उससे बारहवें भाव से रिलेटेड जो बुरी बुरी रिजल्ट हैं वो काफ़ी हद तक हमें कम मिलेंगे। Same for the eighth house. और दशम भाव पे बृहस्पति की दृष्टि है, दशम भाव में बृहस्पति की दृष्टि है तो करियर वाइज, प्रोफेशन वाइज बंदे की अच्छी ग्रोथ होगी, यानी कि जॉब आसानी से मिलना, जो जो वो चाह रहा है, जो डेजिग्नेशन चाह रहा है, जिसके लिए वो प्रयत्न कर रहा है, याद रखिए यहाँ पे प्रयत्न में और सफलता जल्दी मिलेगी आपको, क्योंकि ये जो योग है बहुत बहुत महत्वपूर्ण योग है ये। और बना बनाया ये जो बन रहा है, ये जो अपने Astrology में सबसे शुभ ग्रह जिसे हम बोलते हैं बृहस्पति देवता, उनके द्वारा बनाया जा रहा है, तो इसमें इस योग के द्वारा बहुत बेनिफिट होता है, आपको मैं बता दूं। और बृहस्पति, जैसे कि आप अगर थोड़ा भी Astrology समझते हो तो केंद्र में बृहस्पति को वैसे भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती, बहुत सारे दोष कुंडली के वो ख़त्म कर देते हैं आपके चार्ट में।
अब मैं आपको बता दूं कि ये जो मेष में अगर बनता है बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, यानी कि देखिए भाग्य भाव के मालिक हैं वो, तो भाग्य भी अच्छा साथ देता है, जैसे मैंने बताया भाग्य अच्छा साथ देगा, करियर के लिए अच्छा है और हर एक चीज़। और अष्टम भाव पे दृष्टि है तो अष्टम से बुरे रिजल्ट जो मिलने वो भी थोड़े कम मिलेंगे। और दूसरी चीज़ अष्टम से रिलेटेड रिलेटेड जो फ़ायदे होंगे, आठवें भाव से रिलेटेड फ़ायदे जो होंगे वो भी हमें मिलेंगे, क्योंकि गुरु की दृष्टि को अमृत माना गया है। क्योंकि जैसे कि शनि की दृष्टि को ख़राब माना गया है, मंगल की दृष्टि को ख़राब माना गया है, उसी तरह से बृहस्पति की दृष्टि को बहुत ही शुभ माना जाता है। तो ये हो गया मेष के बारे में बात कर लिया। अब हम बात करते हैं मिथुन। अब ये मिथुन जो मिथुन जेमिनाई जैसे कि कॉमन साइन इसे बोलते हैं हम, यानी कि द्विस्वभाव राशि जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ पे द्विस्वभाव राशि में ये दो जगह बन सकता है। देखिए जैसे कि मिथुन में देखें तो सप्तम भाव और साथ ही साथ दशम भाव दोनों जगह पे बन सकता है। ये रहा सप्तम भाव, ये रहा दशम भाव, देख सकते हैं। सप्तम भाव में धनु राशि आती है, वहाँ पे बन सकता है बृहस्पति की अपनी राशि। और मीन राशि जो है वो आ जाती है उनकी दशम भाव में, वहाँ पे भी बन सकता है। तो बृहस्पति अगर मान लीजिए सप्तम भाव अपने मूल त्रिकोण राशि में सप्तम भाव में बैठते हैं तो भी ये योग हंस योग बनेगा मिथुन लग्न में। और इसका जो रिजल्ट होगा ये अगेन जैसे कि प्रोफेशन के भी कारक हैं यहाँ पे, मतलब अगर बृहस्पति उच्च के होते हैं तो प्रोफेशन वाइज हर तरह से इंसान को वृद्ध करें। लग्न पे सीधी दृष्टि पड़ेगी और उनका जो पंचम और नवम दृष्टि है, यानी ग्यारहवें भाव पे अगर देखेंगे, ग्यारहवां भाव जो कि लाभ का भाव है, जीवन में सोसाइटी से लाभ उसे होगा। और तीसरा भाव, तीसरा भाव क्या है, छोटी छोटी यात्राएं, कम्युनिकेशन, मतलब इस एक तरह से कहूँ कि यहाँ पे मैं कहूँगा कि जो कम्युनिकेशन है, जो सोसाइटी है, नाम इंसान का बोलते हैं ना, एक इज्जत होगी उसकी सोसाइटी में, अच्छी खासी रेपुटेशन रेपुटेशन होगी उसकी। और दूसरी चीज़ ये मैरिड लाइफ के लिए मैं कहूँगा एक जैसे गुरु का सप्तम भाव में बैठना बहुत अच्छा नहीं होता, क्योंकि बहुत अच्छा से मेरा ये नहीं कि बुरा होता है, पहले मेरी बात को समझिएगा, बुरा नहीं होता है क्योंकि इसमें मतलब जो कहते हैं ना कि एक वीनस वाली क्वालिटी नहीं है, जैसे कि ये प्रेम प्रेम को या फिर रोमांस को नहीं दर्शाता है। तो थोड़ा सा मैं कहूँगा यहाँ पे मैरिड लाइफ में एक दूसरे पार्टनर के लिए जैसे कि इज्जत ज़्यादा होगी, मेरे हिसाब से इज्जत ज़्यादा होगी एक दूसरे के लिए एज़ कंपेयर टू रोमांस या फिर जो जो भी हम आज के डेट में हम ज़्यादा ढूंढते हैं वो थोड़ा सा इसमें कम होगा। हाँ, आपका जो पार्टनर होगा वो आपको आपसे नॉलेज में या आपको हमेशा मार्गदर्शन देने वाला होगा, ये मैं कहूँगा। अच्छा मार्गदर्शक होगा आपका जो आपका जो पार्टनर होगा आपको जहाँ पे आप फंसोगे, जहाँ पे आप रुकोगे जीवन में, वहाँ पे आपको कैसे आ, कैसे निकलना है, कैसे आगे बढ़ना, उसके लिए ज्ञान से बली होगा आपके ऊपर, याद रखिएगा। तो ये आप समझ के चलिएगा। यहाँ पे ये नहीं कहने का मतलब है कि आपसे ज़्यादा पढ़ा लिखा होगा या उसके पास आपसे बड़ी डिग्री होगी, यहाँ यहाँ पे ऐसा कुछ गलत मतलब नहीं। यहाँ पे मेरा कहने का मतलब है कि उसका ज्ञान आपके जीवन में आपके लिए उद्धारक, यानी कि आपको आगे ले जाने वाला होगा। जहाँ पे आप कहीं फंसोगे तो वहाँ पे उससे उसकी सलाह आपके काम आएगी, ठीक। तो ये हो गया सप्तम भाव। और साथ ही साथ जैसे मैंने कहा, अगर वो करियर भाव में बैठ जाते हैं, वहाँ पे अगर ये हंस योग बन रहा है तो भी बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। जैसे करियर स्थान पे बैठे हैं गुरुदेव, तो बेसिकली शिक्षा से रिलेटेड या फिर जो हायर, हायर पोस्टिंग्स होती है, जैसे जज की पोस्ट हो गई, और भी जैसी बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट हैं जो हेड के हेड लेवल की पोस्ट होती है, वो बृहस्पति बहुत अच्छे से दर्शाता है। कोई अच्छे लेक्चरर, कॉलेज के प्रिंसिपल, हेड, या फिर किसी भी आ, किसी भी आ, मैं कहूँगा कि प्रोफेशन, जैसे गवर्नमेंट प्रोफेशन हो या प्राइवेट, वहाँ पे एक अच्छे टीचर्स का रोल प्ले कर सकते हैं। ट्रेनिंग बोलते हैं ना, आज के हर एक प्रोफेशन में ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, ट्रेनर, इस तरह का एक अच्छा एक रेपुटेशनल प्रोफेशन अच्छा लेवल पे उनका होगा। और प्रोफेशनी प्रोफेशन वाइज बहुत ज़्यादा ग्रो करेंगे, बहुत शुभता से रहेंगे। यानी कि जैसे कि कहने का मतलब है अपने प्रोफेशन करियर से सेटिस्फाइड होगा बंदा अच्छी तरीके से, ठीक है। अगेन वही बात करें अगर कि दृष्टि की, तो यहाँ से पंचम दृष्टि पड़ रही है सेकंड हाउस जो कि उनका कारक भाव है। अगर हम सप्तम दृष्टि बोले, चौथा भाव सुख भाव, बहुत अच्छी बात है। नव छठा भाव, छठे भाव पे नौवीं दृष्टि पड़ रही है, तो ऑलमोस्ट ये सारे भाव से रिलेटेड अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, आपको बता दूं। तो छठे भाव, चौथे भाव, दूसरे भाव, धन भाव, यानी धन की अच्छी वृद्धि होगी जीवन में, धन की कमी नहीं आएगी, फाइनेंस की कोई कमी नहीं आएगी। फोर्थ हाउस, सुखों में कमी नहीं रहेगी। छठा भाव, छठा भाव जैसे कि दुश्मनों से कोई परेशानी नहीं होगी। और आपको बताऊं, छठे भाव का कनेक्शन अगर द, दसवें भाव से बनता है तो ये जो आप स्ट्रगल करते हो उस उसका अप्रिशिएशन आपको लाइफ में बहुत ज़्यादा मिलता है और आपका कॉम्पिटिटर आपको जल्दी हरा नहीं पाता, ये चीज़ याद रखिएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ मैंने आपको समझा दिया। बिजनेस के लिए भी बहुत अच्छा है ये योग। अब बात करते हैं कर्क लग्न। कर्क लग्न में ये कहाँ बन सकता है? लग्न में ऑब्वियसली, और कहीं बन नहीं सकता क्योंकि नौ नंबर बारह नंबर आप देख रहे होंगे, नौ नंबर छठे भाव में पड़ रहा है और गुरु की मीन राशि नौवें भाव में पड़ रही है। तो यहाँ पे बचा क्या? कर्क, जहाँ पे गुरु उच्च के होते हैं। लग्न में यहाँ पे अगर बैठते हैं तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा चेंज आता है चीज़ों में।
आपको बता दूं, बृहस्पति देखिए यहाँ पे छठा भाव त्रिक भाव के स्वामी है ये, और ये इनका मूल त्रिकोण जो धनु राशि होती है बृहस्पति की मूल त्रिकोण साइन होती है। और उसके बाद अगर उनकी सम राशि कहा जाए तो ये देखिए यहाँ पे नौवें भाव में पड़ रही है। तो यहाँ के समझिए नौ, नवमेश और षष्ठेश होके वो कुंडली के फर्स्ट हाउस में बली होके बैठते हैं, और यहाँ पे बृहस्पति को पहले भाव में डायरेक्शनल स्ट्रेंथ भी अच्छी खासी मिलती है। तो देखिए एक बात आपको बता दूँ, ये यो, ये योग इंसान को बहुत अच्छी ग्रोथ देगा हर एक मायने में, क्योंकि जो पंचम भाव है संतान से सुखी कर देगा, भाग्य से सुखी कर देगा, भाग्य इनका साथ देने वाला होगा, और मैरिड लाइफ भी ठीक ठाक होगी, अच्छी खासी होगी अगर शनि ने हस्तक्षेप नहीं किया हो तो, शनि सप्तम भाव का गलत तरीके से प्लेस्ड ना हो तो। तो इन सारी चीज़ों को लेके, बिकॉज यहाँ पे क्यों ये छठे भाव के भी स्वामी हैं, तो जीवन में थोड़ा सा स्ट्रगल के साथ इनको तरक्की मिलेगी। यहाँ पे मैं कहूँगा एकदम स्मूथनेस जो मैंने आपको अभी मेष में या फिर मिथुन में बताया वो स्मूथनेस नहीं मिलेगी। हो सकता है ऐसा इंसान शत्रुओं से लड़ते हुए या फिर कुछ न कुछ चीज़ों से सामना करते हुए परेशानियों को झेलता हुआ ऊपर आए, लेकिन हाँ इतना श्योर है कि इसकी जो इमेज होगी, इसकी जो इज्जत होगी, वो बहुत लोग इसकी इज्जत करने वाले होंगे, इसकी समाज में काफ़ी बेहतर इनकी इमेज होगी और काफ़ी हाई लेवल पे, मतलब अच्छे लेवल पे ये जाएंगे। प्रोफेशनली हो गया या फिर पंचम भाव एजुकेशन वाइज बोलो, लक वाइज बोलो, इनको इनके जीवन में हर तरह से फ्लरिशमेंट रहेगी, यानी कि हर तरीके से इनके इनके लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, काफ़ी बेनिफिशियल होगा इनके लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब। अगेन मैं बात करूँ कन्या, कन्या राशि पे। कन्या राशि में कहाँ बन सकता है, अगर आप ध्यान देंगे तो जैसे मैंने बताया कि चौथा भाव जो है यहाँ पे धनु राशि पड़ रही है और मीन राशि सप्तम भाव में पड़ रही है। दोनों जगह पे कन्या लग्न में ये योग बन सकता है अगर बृहस्पति बैठे हुए हैं तो, ठीक है। अगेन वही चीज़ है जैसे मैंने आपको इसके लिए बताया कि अगर चौथे भाव में बैठे तो क्या क्या बेनिफिट्स हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र के लिए हो गया, आपके सुख भाव के लिए यानी माता भूमि गाड़ी वाहन इन सब चीज़ों के लिए अच्छे हो जाते हैं, और करियर के लिए अच्छे हो जाते हैं, जैसे मैंने कहा करियर आपका अच्छा राइज होता है, इन सब चीज़ों के लिए वो बेहतर रिजल्ट देते हैं। ट्वेल्थ हाउस एट्थ हाउस से रिलेटेड जो रिजल्ट होते हैं वो भी काफ़ी सुधर जाते हैं जीवन में, ज़्यादा बुरा प्रभाव बारहवें या आठवें भाव से नहीं देखने मिलता। देखिए ज़्यादा का मैं कहने का मतलब है कि उनकी दशा वगैरह चलेगी, उनका सब अंतर्दशा चलेगा तो रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं तुला लग्न। तुला लग्न में ये अगर हम बात करें तो दशम भाव में बनेगा, जहाँ पे कर्क राशि उच्च के होके गुरुदेव यहाँ पे दशम भाव में बैठे, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी पोजीशन होगी। अगेन मैं वही कहूँगा जो कि मैंने मिथुन के लिए कहा था, यहाँ पे दशम भाव में वैसे ही कुछ रिजल्ट यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पे रिजल्ट जो है फोर्थ हाउस या चार नंबर है, तो यहाँ पे पर्सन जो होगा वो ज़्यादा दयालु किस्म का होगा, अपने अपने प्रोफेशन में भी, मतलब मैं कहूँगा कि ऐसे प्रोफेशन से जुड़ा होगा जिसमें केयर होगा, लोगों की केयर करना हो गया या फिर कुछ ना कुछ, यानी हो सकता है डॉक्टर प्रोफेशन में हो या या फिर किसी किसी अच्छे प्रोफेशन में जहाँ पे लोगों की केयर करने वाला हो, ऐसी कुछ चीज़ें, मतलब दयालु किस्म का होगा, इमोशनल होगा और दूसरों का हानि करके कमाने वाला नहीं होगा, अपना स्टेटस बनाने वाला। और स्टेटस की बात करो तो स्टेटस उसका एक अच्छा लेवल का स्टेटस होगा अपने प्रोफेशन, मतलब हाई लेवल पे जाएगा बंदा। और साथ ही साथ जैसे मैंने कहा कि सुख भाव को देख रहे हैं तो इन सारी चीज़ें यानी कि माता, भूमि, गाड़ी, वाहन और फाइनेंस, फाइनेंस जीवन में अच्छी खासी रहेगी, फाइनेंस की कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, जो कि मैंने आपको बता दिया है। क्योंकि गुरु जो हैं दूसरे भाव के कारक भी होते हैं। अगर गुरु यहाँ बैठते हैं और यहाँ पे सेकंड हाउस आपका वेल्थ, वेल्थ यानी धन भाव जिसे कहते हैं, वहाँ पे दृष्टि डालते हैं। सुख भाव, मा, माता, भूमि, गाड़ी, वाहन का जो भाव होता है उस पर दृष्टि डालते हैं। छठा भाव रोग, ऋण, कर्जा का होता है। इन सब चीज़ों के लिए वो अच्छे सिद्ध होते हैं, एक अच्छा रिजल्ट मिलता है, एक अच्छे लेवल पे आप जाते हो, आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि लाता है ये योग। अब धनु की बात करें तो उनका अपना ही लग्न है, तो अब यहाँ पे तो बेहतर तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये योग बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। ये दृष्टि पड़ेगी उनकी पांचवें, सातवें, यानी कि ये सप्तम दृष्टि, पांचवी दृष्टि, पांचवें भाव पे, नौवें भाव पे ये दृष्टि पड़ेगी। यहाँ पे बन सकता है ये योग इस कुंडली में और चौथे भाव में भी बन सकता है, क्योंकि दोनों जगह पे आप साइन देख सकते हैं गुरु की आ रही है, यानी कि यहाँ बनेगा और यहाँ पे। अब यहाँ से अगर वो पंचम दृष्टि देंगे और नौवीं दृष्टि से नौवें भाव को, पंचम दृष्टि से पंचम भाव को देखेंगे, सप्तम दृष्टि से सप्तम भाव को देखेंगे, तो ये योग भी यहाँ पे बहुत अच्छा काम करेगा। प्रोफेशन राइजिंग से लेके उनकी सामाजिक इमेज जो है वो सारी चीज़ें अच्छी रहेंगी। सुख स्थान यानी कि इंसान संतुष्ट होगा अपने जीवन से, यानी कि जो भी उसकी जीवन है, जो वो चाहता है, जो अपने जीवन से मतलब दुखी नहीं रहेगा कि ये नहीं मिला वो नहीं मिला, काफ़ी सुखी होगा कि हाँ जो मिला पर्याप्त है। और ऐसा नहीं कि कम मिलेगा, मैं ऐसा बोल रहा हूँ, तो कहने का मतलब ये है कि उसे जो भी मिले, जो चाहेगा वो मिलेगा जीवन में। यानी कि जैसे कि मैंने जैसे आपको कहा कि शिक्षा के मामले में अच्छा हो जाएगा, भाग्य हमेशा साथ देगा, विवाह का जीवन अच्छा हो जाएगा, और साथ ही साथ सुख भाव के स्वामी है तो सुख भाव से रिलेटेड, यानी कि जैसे कि वेल्थ वाइज अगर मैं बात करूँ, जैसे कि व्हीकल्स, मकान, इन सब चीज़ों में उसकी अच्छी एक बोलते हैं ना, एक अच्छा रिजल्ट उसको मिलेगा। और यही अगर चौथे भाव में ये योग बनता है धनु राशि में, अगेन प्रोफेशन पे दृष्टि पड़ती, प्रोफेशन राइजिंग बहुत अच्छी खासी होगी। और साथ ही साथ जैसे कि मैंने कहा कि पांचवी दृष्टि अष्टम पे, नौवीं दृष्टि बारहवें भाव पे, तो इनसे जुड़े तो रिजल्ट्स है वो दब जाएंगे, नेगेटिव रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे ज़्यादा। मतलब देखिए नेगेटिव भाव तो है, तो नेगेटिव भाव कहने का मतलब पूरी तरह से नेगेटिव कोई भी भाव नहीं होता है, बट त्रिक स्थान के जो रिजल्ट है वो थोड़े कम मिलेंगे जीवन में, कम इन सेंस जब उनकी दशा अंतर्दशा चलेगी उस दौरान भी इससे, इस भाव से रिलेटेड अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने मिलेंगे। जैसे विदेश यात्रा हो गया, जैसे अष्टम भाव से हो गया, जैसे वो गूढ़ ज्ञान का आपको शौक हो, यानी कि ऑकल्ट साइंस में आपका इंटरेस्ट हो, उसको भी आप ईजिली जल्दी इस अंडरस्टैंडिंग में ला सकें, वो सारी चीज़ें आपके अंदर रहेंगी और फाइनेंस जीवन में अच्छा बना रहेगा।
अब बात करें कर्क में, कर्क में ये एक ही जगह पे बनेगा। जैसे मैंने कहा कि कार्डिनल्स जो कि चर राशियाँ उसमें एक ही जगह पे बनेगी। द्विस्वभाव राशियाँ में ये दो जगह बनेगा। तो इस तरह से आपको समझ के चलना है इसे। तो ये कार्डिनल साइन है कैप्रिकॉन लग्न, यहाँ पे सिर्फ सप्तम भाव में बनेगा। सप्तम भाव में जो मैंने आपको बताया था, जैसे आप कन्या राशि के लिए बताया था, वैसा ही कुछ रिजल्ट यहाँ पे भी मिलेगा। यहाँ से एक बेनिफिट होता है कि गुरु जो है लाभ भाव को देखते हैं, ये काफ़ी बेनिफिट मिलता है इस चीज़ का। जैसे मैंने कहा कि आपका पार्टनर आपका पार्टनर काफ़ी सहायक होगा, यानी कि जहाँ आप अटकोगे वहाँ पे आपको मार्गदर्शन देने वाला होगा, यानी कि ज्ञान देने वाला बंदा आपका पार्टनर होगा इन शॉर्ट। दूसरी चीज़ें फाइनेंस और इनकम के लिए बहुत अच्छा हो जाता है, क्योंकि आपके इलेवेंथ हाउस को गुरु देख रहे हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं आपके जीवन में। जो सब उपलब्धियां पाना चाहते हो, सामाजिक इज्जत जो चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको बहुत आसानी से मिलती हैं और अच्छे लेवल पे आप एक बहुत ही अच्छे लेवल पे आप समाज में जाने जाते हो। और इनकम के मामले में कोई इनकम जो आप चाहोगे, जिसके लिए मेहनत करोगे, आसानी से आपको मिल जाएगी। यही चीज़ गुरु देते हैं। तीसरे भाव को देख रहे हैं तो छोटी-छोटी यात्राएं, जो छोटी-छोटी मेहनत आप जीवन में करते हो, उससे रिलेटेड आपको फल उसको तुरंत आपको मिले, यानी कि कुछ एफर्ट किया है आपने किसी चीज़ के लिए तो वो सार्थक होना बहुत ज़रूरी होता है हमारे जीवन में। तो वो सार्थकता भी आपको जल्दी मिलेगी, यानी कि कुछ आप प्रयास कर रहे हो तो उस प्रयास में सफलता आपको ईजिली मिल पाएगी। और तीसरा हाउस जो होता है कम्युनिकेशन का होता है कि किसी समूह को हो सकता है कि जैसे आज के डेट में आप देख सकते हैं मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सर ये मतलब इतने बड़े समूह को आपको डील करना है, ज्ञान देना है, एक नॉलेज नॉलेज पास करनी है, तो उसके लिए बृहस्पति का मजबूत बहुत होना ज़रूरी है। लेखक हो सकता है, पोएट हो सकता है ऐसा इंसान। जब दशम दशम का कनेक्शन गुरु से बने या फिर जैसे गुरु देख रहे हैं तीसरे भाव को, तो ऐसे इंसान इस इन सब करियर में भी जा सकते हैं। जैसे कि दशम में जब बनेगा, आगे मैं बताता हूँ। अब मीन के बारे में बात करते हैं। मीन में ये जैसे दशम भाव में बनता है, तो दशम भाव में ये बन रहा है, यहाँ से जैसे कि उनकी पांचवी दृष्टि अगेन धन भाव पे पड़ रही है, नौवीं दृष्टि छठवें भाव पे और सातवीं दृष्टि सुख भाव पे। अगेन वही चीज़ है, बहुत अच्छे results profession wise, career wise इंसान की वृद्धि, प्रोफेशन में हमेशा ग्रोथ रहेगा, स्टेटस ऊपर जाएगा। जैसे कि मैं कहूँ कि ऐसे लोगों को जल्दी डिमोशन नहीं मिलेगा, प्रमोशन ही लाइफ लाइफ में प्रमोशन ज़्यादा मिलेंगे, डिमोशंस नहीं मिलेंगे। और लोग अच्छा इनका मतलब ना बहुत ही अच्छा इनका नाम होगा, जैसे जहाँ भी प्रोफेशन में ये होगी काफ़ी इज्जत होगी इनकी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगा यहाँ पे भी प्रोफेशन वाइज। अब बात करते हैं कि अब क्या ध्यान देना है, क्या सावधानियां बरतनी है इस योग को देखते हुए, क्योंकि आप कहोगे योग तो है, रिजल्ट तो वैसे नहीं है। तो देखिए दोस्तों, जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने मकर, जैसे ये मकर की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये मकर की मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक एग्जाम्पल बनाया हुआ है। तो जैसे ये मकर में मान लीजिए सप्तम भाव में बन रहा है और चंद्रमा आपका जो है, चंद्र का साइन है कर्क राशि, चंद्र की राशि होती है कर्क, और चंद्रमा मान लीजिए कहीं अष्टम में है या सूर्य से कंबस्ट हैं, या फिर मान लीजिए छठे में हैं, यहाँ कहीं हैं, यहाँ कहीं हैं, तो बहुत हद तक रिजल्ट्स ख़राब हो सकते हैं। और अगर सूर्य से कंबस्ट हैं, ज़्यादा क्लोज कंबशन में कंबस्ट हो गए हैं, तो भी रिजल्ट्स अच्छे नहीं मिलेंगे। जितने अच्छे रिजल्ट्स अच्छे नहीं मतलब नेगेटिव नहीं मिलेंगे, कहने का मतलब है जो अच्छे रिजल्ट्स हैं वो दब जाएंगे, उतने अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएगा। क्योंकि जैसे मैंने कहा है कि जिस ज़मीन पे प्लैनेट है, यानी कि जिस राशि में प्लैनेट है, अगर वो राशि का स्वामी ही कंबस्ट है या फिर त्रिक भाव में बैठा है, पीड़ित है, तो रिजल्ट आपके थोड़े दब जाते हैं। हाँ, पूरी तरह से ख़त्म नहीं होते, लेकिन हाँ रिजल्ट दब जाते हैं। कहने का मतलब जितना अच्छा रिजल्ट कहा जाता है उतना अच्छा नहीं मिलता है, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ हमेशा कहता हूँ, दशा आप ये देख सकते हैं, दशा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने लिखा हुआ है। अगर आपके अष्टम का दशा चल रहा है, बारहवें का दशा चल रहा है, छठे भाव के स्वामी का दशा चल रहा है, तो थोड़ा देखिए उस दशा में परेशानियां रहती ही हैं। ऐसा नहीं कि परेशानियां नहीं मिलती, परेशानियां रहती हैं, क्योंकि दशा का स्वामी, ऐसे कि मान लीजिए मकर लग्न की कुंडली है और अष्टमी सूर्य की दशा चल रही है, तो और आप कहोगे कि यार मेरे इसमें तो ये अच्छा खासा योग है हंस योग, लेकिन लाइफ में थोड़ा टफ टाइम चल रहा है, तो टफ टाइम तो चलेगा उनके। जब सूर्य का दशा चलेगा मकर राशि के लिए थोड़ा टफ टाइम रहेगा, भले ये योग हो, लेकिन जीवन में कठिनाइयाँ, रुकावटें, अचानक कोई मिसफॉर्च्यून या फिर कुछ अच्छा भी हो सकता है, क्योंकि एट्थ हाउस हमेशा बुरा ही नहीं देता, अच्छा भी देता है। लेकिन यही है कि एट्थ हाउस से जो भी मिलता है कुछ खोने के बाद मिलता है, इसलिए उस ज़्यादा अप्रिशिएशन नहीं कर, कर सकता मैं एट्थ हाउस से जो भी हमें मिलता है। तो इस चीज़ को आपको समझना है कि जिस राशि में बैठा है, जैसे कि वो उसके रिजल्ट अच्छे। और अभी और एक कंडीशन होती है, जैसे बृहस्पति है, यहाँ पे सूर्य देवता आ गए, मान लीजिए सन के साथ, कहाँ पे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि अभी केंद्र में मान लीजिए मीन राशि में ही, मीन लग्न में ये दसवें भाव में बैठे हैं और साथ में सूर्य भी बैठा हुआ है, और सूर्य ने मंगल को कंबस्ट कर दिया है, यानी कि सॉरी बृहस्पति को कंबस्ट कर दिया, मेरी बात समझिएगा, बृहस्पति सूर्य से कंबस्ट हो गए अगर, यानी कंबशन अस्त अवस्था में, इसे अस्त बोलते हैं हम, अगर मान लीजिए यहाँ पे बैठ के अस्त हो गए हैं, या किसी भी, जैसे वो यहाँ पे बैठ के अस्त हो या फिर लग्न में बैठ के अस्त हो गए हैं, कहीं पे भी अगर सूर्य से अस्त हो गए हैं, उस कंडीशन में भी पूर्ण रिजल्ट इस योग का नहीं मिल पाएगा, क्योंकि बृहस्पति कंबस्ट हो चुका है, बृहस्पति अस्त हो माना गया है इस चार्ट में, तो उसके रिजल्ट्स पूरे नहीं मिल पाते हैं आपके जीवन में, ठीक है। ये भी बात ध्यान रखिएगा। दशा अगर आपकी आठवें बारहवें की चल रही है तो थोड़ी परेशानियां आती हैं, उसमें उसमें हर दशा को आपको इससे नहीं जोड़ना है। दशा अगर एट्थ हाउस की चल रही है, ट्वेल्थ हाउस, सिक्स हाउस की चल रही है, थोड़ी परेशानियां जीवन में आती हैं, ध्यान रखिएगा। कंजंक्शन मैंने बता दिया, सूर्य से कंबस्ट है तो थोड़ा परेश रिजल्ट खराब होता, और ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं। Conjunction closer than two percent also not flourished well. यहाँ पे सूर्य की बात छोड़ दीजिए, मान लीजिए किसी अदर प्लैनेट के साथ बृहस्पति बैठे हैं और दो डिग्री से कम का दो डिग्री से कम है डिस्टेंस, मान लीजिए दस डिग्री का बृहस्पति है और ग्यारह डिग्री का शुक्र साथ में बैठा है, और मान लीजिए किसी भी जहाँ पे भी हंस, जैसे मैंने आपको जहाँ पे भी योग बना है, आपकी योग कुंडली में योग बना हुआ है और साथ में शुक्र भी बैठे हुए हैं और दोनों के बीच में दो डिग्री से कम का डिस्टेंस है, तो ये एक प्लैनेट वॉर की स्थिति पैदा कर देता है। जैसे मैंने लिखा है सिचुएशन ऑफ प्लैनेट वॉर, तो दोनों भी प्लैनेट के रिजल्ट ख़राब होते हैं। ये एक मेरा मेरा कथन है, ये मैं मेरा एनालिसिस है, आप इसे अपने चार्ट पे लगा के देखिएगा। दो डिग्री से कम, दो डिग्री या दो डिग्री से कम का क्लोज कंजंक्शन है आपके चार्ट में सूर्य के अलावा किसी भी प्लैनेट के साथ, तो अच्छे रिजल्ट्स दब जाते हैं। अब बात करें राहु केतु, राहु केतु के साथ अगर बैठा हुआ है बृहस्पति आपका और ये योग है, बाजू में राहु उसी, मतलब मान लीजिए यहाँ पे ऐसे योग तो बना है, बाजू में राहु भी बैठा हुआ है, तो राहु बैठा हुआ है तो रिजल्ट ख़राब होंगे, क्योंकि एक राहु ऐसा प्लैनेट है जो बृहस्पति के ऑलमोस्ट अपोजिट है। जो बृहस्पति धीरे से वृद्धि देता है वो अचानक से वृद्धि देता है, अचानक से गिराता है, वो सडन वाला प्लैनेट है। तो काफ़ी चीज़ें हैं राहु से रिलेटेड, मैंने राहु से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। तो फिलहाल इस राहु के साथ उतने, हाँ यहाँ पे केतु होगा तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, एक हद तक केतु रहेगा तो रिजल्ट ज़्यादा ख़राब नहीं होंगे, लेकिन राहु होगा तो रिजल्ट ज़्यादा ख़राब होगा, आपको बता दे रहा हूँ। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। और आपसे एक आखिरी मेरा निवेदन रहेगा कि ये मेरा Instagram प्रोफाइल है, अगर आप इसे फॉलो करें Astrology पेज के लिए तो आप तो आपको अच्छे पोस्ट जो हैं Astrology से रिलेटेड मिलते रहेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा। आप वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके लाइक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आप लाइक कीजिएगा, मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छे वीडियो के साथ। Thank you so much, thank you for support.